किसान भाइयों, सादर नमस्ते। मैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार आर्य, कृषि विज्ञान केंद्र मुजफ्फरनगर प्रथम में कृषि वैज्ञानिक के पद पर कार्यरत हूँ। और किसान भाइयों, आज हम आपको पश्चिम उत्तर प्रदेश में Apple ber ki kheti के संबंध में कुछ जानकारी देंगे कि किसान भाइयों के ये सवाल रहते हैं, क्या पश्चिम उत्तर प्रदेश में Apple ber ki kheti की जा सकती है और यदि की जा सकती है तो क्या-क्या सावधानी बरती जाए। किसान भाइयों, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, Apple ber के पौधे घनी घनी पत्तीदार होते हैं। इसके वृक्षों पर काफ़ी पत्तियां होती हैं और इसकी बढ़वार तेज़ी से होती है। Apple ber के फल जो हैं सेब के आकार के होते हैं और एक फल का वज़न 25 से 40 ग्राम होता है। आ, किसान भाइयों, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में Apple ber ki kheti सफलतापूर्वक की जा सकती है और इसकी रोपाई का जो समय है Apple ber की, हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु में जुलाई अगस्त में, वर्षा ऋतु में यानी कि जुलाई अगस्त में, और बसंत ऋतु में यानी कि फरवरी मार्च में दो बार इसकी रोपाई की जा सकती है। रोपाई करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि पौधे से पौधे की दूरी 6 मीटर और लाइन से लाइन की दूरी भी 6 मीटर रखेंगे और इसको हम Apple ber की सघन बागवानी कहते हैं। इस प्रकार से हम इसका रेखांकन करते हुए रोपाई कर सकते हैं। अब रोपाई करने के बाद जो विशेष इसमें सावधानी रखने की बात है, एक तो सिंचाई प्रबंधन की, काट छांट की, ये दो महत्वपूर्ण बिंदु हैं Apple ber ki kheti में। किसान भाइयों, Apple ber को पहले वर्ष में लगातार सिंचाई की आवश्यकता होती है, तो आवश्यकता अनुसार एक वर्ष तक आप हल्की सिंचाई बार-बार करते रहें। एक वर्ष के बाद, एक वर्ष के बाद अन्य फलदार फलों के मुकाबले Apple ber को कम पानी की आवश्यकता होती है। तो किसान भाइयों, इसमें यह सावधानी रखनी होती है कि आप फूल आने से पहले और फल सेट होने के बाद 15-20 दिन के अंतराल पर 2-3 सिंचाई करें तो आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इसमें महत्वपूर्ण बात है किसान भाइयों काट छांट की यानी कि प्रूनिंग की Apple ber ki kheti में। किसान भाइयों, पौधों को मजबूत एवं उचित आकार देने के लिए Apple ber के पौधों की काट छांट करना बहुत ही आवश्यक है।
काट छाट का समय अप्रैल और मई का महीना है। इस समय पौधे सुषुप्ता अवस्था में होते हैं, तो इस समय इसमें प्रूनिंग प्रत्येक वर्ष करना आवश्यक है, सही पौधों को मजबूत प्रदान करने के लिए और सही आकार देने के लिए। और Apple ber में प्रत्येक वर्ष नई टहनियों पर ही फल आते हैं, इसलिए भी प्रूनिंग बहुत ही आवश्यक है। इस प्रकार यदि आप इसकी प्रूनिंग करते रहेंगे तो अच्छा उत्पादन आप ले पाएंगे। अगली सावधानी इसमें यह है किसान भाइयों, Apple ber में कि Apple ber का बगीचा जब आप लगाएं तो पौधों की सुरक्षा के लिए लू से, आंधी से, ठंडी हवाओं से बचाने बचाव करने के लिए बगीचे के चारों ओर वायुरोधक पौधों की रोपाई करना आवश्यक है। किसान भाइयों, Apple ber में जंगली जानवर भी नुकसान करते हैं, इसलिए इनसे बचाव के लिए बगीचे के चारों ओर कटीली बाड़ लगाना भी आवश्यक है। और इसमें जो है पक्षी भी नुकसान करते हैं, उनसे बचाव के लिए ऊपर नेट भी लगाना पड़ेगा। किसान भाइयों, जैसा कि अब आप देख रहे हैं, इस इस समय इसमें फ्लावरिंग हो रही है और ज़बरदस्त फ्लावरिंग है। और अब हाँ, आज हम अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में ये स्थिति है। तो किसान भाइयों, फ्लावरिंग के डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर दिन बाद Apple ber के फल पककर तैयार हो जाते हैं। इसकी तुड़ाई पंद्रह फरवरी से और पंद्रह मार्च तक की जाती है। Apple ber के पाँच वर्ष के पौधे से एक पौधे से सौ से दो सौ किलोग्राम फल प्राप्त किए जा सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी पैदावार है। इस प्रकार हम एक एकड़ से यदि आय की बात करें तो ढाई लाख से तीन लाख प्रति एकड़ आय प्राप्त की जा सकती है। धन्यवाद।